शहर अध्यक्ष पद के चुनाव को लेकर युवक कांग्रेस में गुटबाजी चरम पर पहुँच गई है। संगठनात्मक चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवारों ने पुनः शहर अध्यक्ष निर्वाचित हुए तौसीफ खान के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। उन्होंने आरोप लगाया कि तौसीफ की आयु उनचालीस है, जबकि नियम अनुसार 35 वर्ष तक की आयु तक ही चुनाव लड़ा जा सकता है। युवक कांग्रेस के राष्ट्रीय सचिव बंटी शेलके ने अपने प्रभाव का उपयोग कर तौसीफ को पुनः शहर अध्यक्ष बनाया है।
वसीम खान, अक्षय घाटोले, शीलज रतन पांडे और रौनक चौधरी ने शनिवार को पत्र परिषद में तौसीफ की आयु पर सवाल उठाए। उन्होंने तौसीफ के पासपोर्ट, आधार कार्ड और मतदाता पहचान पत्र और जन्म प्रमाण पत्र पेश कर दावा किया कि उनकी आयु उनचालीस वर्ष है। वे पासपोर्ट पर विदेश यात्रा कर चुके हैं। वसीम खान, अक्षय घाटोले और रौनक चौधरी के साथ साथ तौसीफ को मिले वोट को होल्ड पर रखा गया था। ऐसे में शिलज रत्न पांडे अध्यक्ष पद की रेस में सबसे आगे थे, लेकिन बंटी शेलके ने दिल्ली जाकर तौसीफ के होल्ड को हटवा दिया। शेष उम्मीदवारों के वोट घोषित हुए, लेकिन उन पर तीन महीने तक पद संभालने पर रोक लगाई गई है। तौसीफ के साथ ऐसा नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि मामले की शिकायत कांग्रेस आलाकमान, युवक कांग्रेस के राष्ट्रीय नेतृत्व प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले और शहर अध्यक्ष विकास ठाकरे से की है। अगर अन्याय दूर नहीं हुआ तो दिल्ली जाकर धरना देंगे, न्यायालय की शरण भी ली जाएगी। उन्होंने स्पष्ट कहा कि वे पद से इस्तीफा देंगे, लेकिन कांग्रेस के सिपाही बने रहेंगे। एक सवाल पर उन्होंने कहा कि वे सभी सामान्य परिवार से आते हैं, उन जैसे कार्यकर्ताओं पर हो रहे अन्याय की वजह से कांग्रेस को चुनावी हार का सामना करना पड़ रहा है।
ये जो धांधली हुई है इसका आरोप तो मैं जो जिसके कैंडिडेट थे वो बंटी बाबा शिड़के के वो कैंडिडेट थे, उनका ही जाने उनने मिसगाइड करे हैं कि उनको खुद को नहीं पता ये अड़तीस साल उनचालीस साल का है, पता नहीं शायद उनने पासपोर्ट नहीं देखे हैं। मैंने दस्तावेज पूरे पेश कर दिया हूँ आपके सामने, उसका पासपोर्ट है जिस पर उनने इंटरनेशनल टूर किया है श्रीलंका व बैंकॉक का, और वैसे ही उनका बर्थ सर्टिफिकेट है एनएमसी का, महानगर पालिका से भी आप पूछ सकते हैं ये सर्टिफिकेट सही है या नहीं है। वैसे ही उनकी यादी है, यादी क्रमांक में भी उनकी एज चेक कर लीजिए। और मैंने आपको नॉर्म भी पेश कर दिया है इंडियन यूथ कांग्रेस के, उसी कंप्लेंट के धारा पे वो रिजेक्ट हुए थे, वो भी आपके सामने मैंने पेश किया हूँ।
कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.